ये पूरी तरह कंप्लीट हो चुकी है। देख रहे हैं, बढ़िया से सारा पानी जल चुका है। कितना अच्छा सा कलर है सब्ज़ी का। दोस्तों, हेलो गाइस, आपको जेके कुकिंग में स्वागत है। आप देख पा रहे होंगे इस वीडियो में बढ़िया से मैंने सारी सब्जियों को अच्छे से धो के काट के रख लिया है। गाजर है, गोभी है और आलू है, और साथ में बढ़िया से मटर को छील के धो के इस कटोरी में रख लिया है। मैंने इसलिए ऐसा किया है कि वीडियो लंबा नहीं हो पाएगा, इसीलिए सारी चीज़ पहले ही काट के रख लिया है। इधर मैंने मिर्चा, लहसुन, अदरक, प्याज भी काट के रख लिया है। मैंने कढ़ाई भी देखो गैस पे चढ़ा दी है, आप देख रहे हैं गर्म हो चुकी है। मैं इसमें तेल डाल दूँगा। तेल कढ़ाई में डाल दिया है, गर्म हो रहा है तेल। इसी तेल में मैं ये सारी चीज़ें डाल दूँगा। इसको अच्छे से फ्राई कर लें इसी तेल। आप हमारे वीडियो में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों बढ़िया से मेरा पक चुका है ये सारी चीज़ें। ये जो सारी सब्जियाँ मैंने काट ली हैं, मैं अब इसी में कढ़ाई में डाल दूँगा। इसको अच्छे से इसी तेल में मिला के बढ़िया से इसको फ्राई करेंगे। स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। नमक डालने से क्या होता है, बढ़िया से सब्ज़ी फ्राई हो जाती है और सब्ज़ी में टेस्ट अच्छा आ जाता है। इसको अच्छी तरह मिला लेंगे बढ़िया से। मिलाने के बाद इसको देंगे बढ़िया से ढक, पकती रहेगी इसी तेल में। प्लेट से इसको बढ़िया से ढक देंगे, इसको फ्राई होने देंगे थोड़ी देर सब्ज़ी को। मैंने इस कटोरी में मसाला निकाल लिया है, हल्दी है, सब्ज़ी मसाला है, धनिया है, और भी आप मसाले ऐड कर सकते हैं, जैसे गरम मसाला है। दोस्तों इसको एक बार और मैं खोल इसको अच्छे से और फ्राई कर दें। देखो पानी अभी है, हल्का हल्का पानी छोड़ रही सब्ज़ी। सब्ज़ी मेरी फ्राई हो चुकी है। अब ये जो मसाला है मैं इसी सब्ज़ी में डाल दूँगा। इसको अच्छे से बढ़िया तरीके से मिला लेंगे सब्ज़ी को। अच्छे से मसालों को बढ़िया सब्ज़ी में मैंने मिला लिया है। अब प्लेट से ढक देंगे। इसको धीमी आंच में पकाएंगे मसाले को। बढ़िया मसाला जब पक जाएगा, एक बार और इसको मसाले को मसाले को मिला देने तो चपक जाएगा। देख रहे हैं बढ़िया तेल छोड़ चुका है, मसाला बढ़िया पक रहा है।
ये देखिए आप। दोस्तों, मसाला बढ़िया से पक चुका है। अब मैं ये इसी में मटर डाल दूँगा। इसी सारी सब्ज़ी में मटर को भी बढ़िया से पका लेंगे मसाले के साथ। सब्जियों के साथ बढ़िया तरीके से मटर मिल चुकी है। अब इसको मैं प्लेट से ढक दूँगा, बढ़िया धीमी आंच में पकेगी। अब मेरी मटर भी बढ़िया से मसाले के साथ पक चुकी है। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगा। अब मैं इसको बढ़िया से प्लेट से ढक दूँगा। एक उबाल आने के बाद मैं इसमें टमाटर डाल दूँगा काट के। टमाटर काट लिया है देखो। इसी सब्ज़ी में मैं डाल दे रहा हूँ टमाटर। सब्ज़ी देख रहे हैं बढ़िया से पक रही है। इसी सब्ज़ी में मैं टमाटर को डाल देता हूँ। इसको बढ़िया से मिला देता हूँ इसी सब्ज़ी में टमाटर को। अब मैं इसको ढक के अच्छे से पकाऊँगा। सब्ज़ी मेरी पक रही है। अब दोस्तों मैं अपना आटा मार लेता हूँ रोटी बनाने के लिए, क्योंकि मेरी सब्ज़ी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। मैं सिर्फ़ धनिया डालूँगा इसमें काट के, जब सब्ज़ी पक जाएगी। तो देखता हूँ। सब्ज़ी देखो कितनी अच्छे से पक के रेडी हो चुकी है। अब मैं इसमें धनिया डाल दूँगा, हरी धनिया। इसी सब्ज़ी में धनिया मिला लेंगे अच्छे से। थोड़ी देर इसको और पका लेंगे धीमी आँच में और इसको प्लेट से ढक देते हैं सब्ज़ी को। आप लोग देख पा रहे हैं मेरी सब्ज़ी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी थी। अब मैं रोटी देखो बना रहा हूँ। देख रहे हैं मेरी रोटी पक के रेडी हो चुकी है। देखो कितनी अच्छी रोटी फूल रही है। कमेंट करके बताएँ रोटी मेरी कैसी बन रही है। कच्ची तो नहीं है। ये पूरी तरह कंप्लीट हो चुकी है। देख रहे हैं बढ़िया से सारा पानी जल चुका है। कितना अच्छा सा कलर है सब्ज़ी का। दोस्तों, अब मैं सब्ज़ी को निकाल लूँगा खाना खाने के लिए एक थाली में। दोस्तों, मेरी देखो थाली कंप्लीट हो चुकी है। मैं खाना खा के जॉब पे निकल जाऊँगा। देख पा रहे हैं बढ़िया से रेडी हो चुका सारा खाना। मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएँ दोस्तों आपको कैसा लगा ब्लॉग। धन्यवाद।